अरे लोट के आगया चतुर दूत सानन्द सभे सुनाई भरत को कुशल ख्षेम आनन्द किम्तु जब मैंने बतलाया कि एकदम चाक्र रत्न रुक गया और वह यही चाहता है कि भाईयों को आजाने दो और सब चले एक ही साथ अरे स्वागत हो सब का साथ और जब मैंने ऐसा कहा कि आप तो चले हमारे साथ एकदम उनको जटका लगा और वे मन में शंकित हुए और फिर उनने मुझे से कहा दूत तुम जाव भरत के पास अगर वे युद्ध भूमि में मुझे बुलाते हैं तो आता हूं सभी से ना भी रहेगी साथ और मैं भी आ जाता हूं बाहु बली से लड़ने की बात अरे मैं सोच नहीं सकता अधिक क्या और हारते हुए उसे मैं देख नहीं सकता और लड़ने मरने की बात किसी से मैं कर सकता नहीं मंत्री परिशद में करो विचार शांती से क्या हो सकता सहीं मंत्री परिशद जब दोनों मिली तै हुआ दोनों भाई लड़े अरे जल युद्ध और मन युद्ध और बस नेत्र युद्ध होवे परस पररक्त पात से बचे नहीं होवे कोई नुकसान किस तरह चतुराई से भाई अहिं सक रहे पूर्ण अभियान आँख से आँख मिलेगी जब नेह उमडेगा अंतर में और जल के छीटों से भी अरे मा था ठंडा होगा अरे जब मल युद्ध के लिए गले से गले मिलेंगे वे फिर तो सभी समस्याए सहज ही सुलजा लेंगे वे आई जब तीन युद्ध की बात बाहो बली हो करके तैयार अखाडे में आप उचे शीख और के लडने को तैयार भरत जी वैसे ही आए कि जैसे आए हो दरबार अमात्यों ने उनको देखा तो कुछ भी समझ नहीं पाए बाहो बली आओ आओ पास वहां ऐसे कैसे तुम खड़े अरे तुम मेरे छोटे भाई और हम है तुमसे कुछ बड़े अरे तुम छोड़ो सभी विकल्ब हमें तुमसे लड़ना है नहीं हमें तुमसे है अतिशय फ्रेम ब्यर्थ में हमें जगड़ना नहीं अरे रे चक्र रत्न तुम जाओ जाओ मेरे भाई के पास सदा उनकी सेवा मेरा हो और उनको करने दो राज किन्तु वह चक्र रत्न अड़ गया नहीं जाने को था तैयार भरत ने धक्का दे कर कहा जाओ तुम जाओ उनके पास चक्र फिर धीरे धीरे गया पहुचकर बाहु बनी के पास और अत्यंत विनई से जुपा अरे उनके चरणों के पास प्रदक्षिन देदेखर के तीन रुक गया था वह उनके पास अनुज बाहु बली ने तब कहा अरे तुम जाब भरत के पास अरे वह चक्र रत आ गया पुनेह श्री भरत राज के हाथ अनच भुज बली खड़े थे पास जुड़े थे उनके दोनों हाथ दोनों बंधु हो गए एक उपस्थित था संपूर्ण समाज गले से गले मिले थे बंधु अनोखा था उनका अंदाज अनच तुम सब प्रकार से योग्य संभालो छेह खंडों का राज जाकर रिशब देव के पास मैं लूँगा दिव्यद्वनी पालाब अभी तक इसमें उलुझा रहा नहीं ले पाया दिवनी पालाब किन तु अब जागा है सत भाग्य मुझे लेने दोस खाला दुखता घर सार संसार मुझे नारंच सुहाता है अरे मैं अभी छोड़ दू ऐसी मेरे मन में यह आता है आ गई वही सामनी बात थी जिसकी मुझे को शनकाती भरत जी बहुत मनाती रहे किन तु बाभो बन जी ना रुके वे तो गई गई सो गई रोकने पर भी दे ना रुके भरत जी पीछे पीछे गई उन्होंनी मुण कर देखा नहीं अरे वे गहरी वन में गई गई सो गई गई सो गई अरे वे एक बरस के बाद ध्यान में गई गई सो गई और शुद्धों पयोग में लील हुए सो हुए हुए ही रहे और केवल ग्यानी हो गई साथ में नंत सुखी हो गई भरत जी दर्शनार्थ आये दिविध विधेस्तुति करने लगे आपको जो पाना था प्रभो आपने पाया है वह आज और मैं अभी भटक ही रहा मुझे वह पाना है जिन राज आप बन गए आज भगवान और मैं हूं कल का भगवान अरे यह तो पर यह की बाण ग्रफ्य सी तो हम सब भगवान यद पी राज काज के कामों में मेरा मन लगता नहीं तद पी मैं जब तक घर में हूं तब तलक करने ही हूंगे अरे कुछ लाभ नहीं भगवन अधिक आखुलता करने से अरे सब काम समय पर सहज भाव से यठायों क्य हूंगे अरे मैं दो पाटों के बीच निरंतर पिस्ता रहता हूं कभी अंतर में जाता हूं कभी बाहर आ जाता हूं अरे अंतर बाहर में आना जाना सदा लगा रहता अरे अगणत विकल्प भी नाथ सदा आती जाती रहते ज्यानियों काख हस्त जीवन अरे होता है दुधारूधार दिशध्धा निर्विकल्प रहती विकल्पों का पार व्यापार निरंतर चलता रहता है इसे ही कहते है व्यवुहार संतुलन कभी विगड़ता नहीं ना वो रहती है नित्म ज़दा अरे है श्रत्था सित्थों के समान पर परणती मैली है अरे है नाथ भूमिका जैसी हो परिणती भी वैसी हो अरे वह होगी तो होगी ना उसमें कुछ अदना बदनी कभी भी हो सकती है नहीं जिने श्वर बात आपकी है भूमिका के अनुरूप विकल्प होएं तो उनको रोगे कौन रोकने का विकल्प भी उठे यदि उनको भी रोगे कौन अरे अनुसार भूमिका के हमें आते हैं जो भी भाव क्यान के गे ये बना रेके सहज ही सब प्रकार के भाव आप बतलाती है जग को स्वयम को जानो उसमें जमो स्वयम में ही अनन्त सुख है इसलिए स्वयम स्वयम में रो स्वयम को जानो जानो नहीं जानना होने दो तुम सहज सहज का जीवन का आनन्द यही है परमागम का पंत शीग्र आवेगा भवकांत शीग्र आवेगा भवकांत प्रगट होगा अनन्द अनन्त ज्यान दर्शन भी होंगे नन्त वीर्य भी होगा आरे अनन्त अनन्त अनन्द अनन्त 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 आपने जग को समझाया आपका यही देव्य उपदेश मुझे भी अंतर से भाया